हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए सामान्य ज्ञान ओलंपिक या जो क्वेश्चन लेके आए, ओलंपियाड परीक्षा होने वाली है उसके सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ क्वेश्चन लेके आए हैं। ओलंपियाड परीक्षा कब होने वाली है आपकी? 19 जनवरी को। तो ये ओलंपियाड परीक्षा के सामान्य ज्ञान से संबंधित हम 50 प्रश्न लेके आए हैं। देखिए वो 50 प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, इनमें से कौन सी अस्थायी काम की विशेषता है? यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से बताना है। आय निश्चित रहती है, रोजगार सुरक्षित रहता है, नौकरी से सेवानिवृत्ति पर पैसा नहीं मिलता और स्थान सुरक्षित होता है। तो इसका सही आंसर सी नंबर का हो जाएगा, नौकरी से सेवानिवृत्ति पर पैसा नहीं मिलता। नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, इनमें से कौन सा महासागर का उदाहरण है? यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि इनमें से महासागर का कौन सा उदाहरण है। चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, क्योंकि चेन्नई भी, मुंबई भी और कोलकाता भी क्या है, महासागर का उदाहरण है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कह रहा है, भारत में अधिकांश जनसंख्या आजीविका के लिए खालिस्तान पर निर्भर होती है। चार ऑप्शन दिए, मजदूरी, कृषि, व्यापार, उपरोक्त सभी। तो भारत में अधिकांश जनसंख्या किस पर निर्भर होती है? कृषि पर निर्भर होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का, कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, इनमें से किन्हें पूरे वर्ष रोजगार उपलब्ध नहीं हो पाता? मछली पकड़ने वाले, बड़े किसान, व्यापार करने वाले और सरकारी नौकरी वाले। तो इसका सही आंसर आ जाएगा मछली पकड़ने वालों को पूरे वर्ष रोजगार नहीं मिल पाता। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, जिन किसानों के पास अपनी ज़मीन नहीं होती उन्हें खालिस्तान कहा जाता है। ए नंबर मजदूर, बी नंबर छोटे किसान, सी नंबर बड़े किसान और डी नंबर भूमिहीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर भूमिहीन। इसका सही आंसर कौन सा हो गया, डी नंबर भूमिहीन। जिन किसानों के पास अपनी ज़मीन नहीं होती उन्हें क्या कहा जाता है, भूमिहीन। Next question, question number six देखिए क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा काम खेती से जुड़ा हुआ नहीं है? प्रश्न क्या है, यहाँ चार ऑप्शन दिए, इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा काम खेती से जुड़ा हुआ नहीं है। खेत जोतना जुड़ा हुआ है, मछली पकड़ना, सिंचाई करना, खाद डालना। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बी नंबर का, मछली पकड़ना खेती से जुड़ा हुआ नहीं है। खेत जोतना ये भी खेती से जुड़ा हुआ है, सिंचाई भी जुड़ा हुआ है, खाद भी जुड़ा हुआ है। तो मछली पकड़ना खे, खेती से जुड़ा हुआ नहीं है। तो सही आंसर बी नंबर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पंचायत के चुने हुए सदस्यों को खालिस्तान कहते हैं। प्रश्न क्या है, पंचायत के चुने हुए सदस्यों को खालिस्तान कहते हैं। चार ऑप्शन दिया है, पंच, सरपंच, पार्षद, मंत्री। तो पंचायत के चुने हुए सदस्यों को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर पंच। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number eight. Question number eight में क्या कह रहा है, नगर निगम के चुने हुए, प्रश्न क्या है, नगर निगम के चुने हुए सदस्यों को खालिस्तान कहते हैं। पंच, सरपंच, पार्षद, मंत्री। तो नगर निगम के चुने हुए सदस्यों को पार्षद कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर पार्षद।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नौ, पंचायत और नगर पालिका के चुनाव प्रत्येक खालिस्तान वर्ष में होते हैं। सभी को मालूम है कि पंचायत और नगर पालिका के चुनाव प्रत्येक खालिस्तान वर्ष में होते हैं। दो वर्ष में, चार वर्ष में, पाँच वर्ष में, सात वर्ष में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, पाँच वर्ष में। पंचायत और नगर पालिका के चुनाव पाँच वर्ष में होते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस, आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों की नियुक्ति खालिस्तान द्वारा की जाती है। प्रश्न क्या है? आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों की नियुक्ति खालिस्तान द्वारा की जाती है, सरकार, कर्मचारियों, अधिकारियों, जनता। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर, सरकार द्वारा की जाती है। आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों की नियुक्ति सरकार द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या क्या है, इनमें से कौन सा कार्य पटवारी का है? प्रश्न क्या है, इनमें से कौन सा कार्य पटवारी का है? नंबर एक, जाति प्रमाण पत्र प्रदान करना, अपराध की जांच करना, कानून और व्यवस्था बनाए रखना, भूमि संबंधी विवाद का निपटारा करना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भूमि संबंधी विवाद का निपटारा करना, किसका? पटवारी का कार्य है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर बारह, इनमें से कौन सा कार्य तहसीलदार का है? यहाँ पे आपको तहसीलदार का कार्य पूछा है, जाति प्रमाण पत्र प्रदान करना, अपराध की जांच करना, कानून और व्यवस्था बनाए रखना, भूमि संबंधी विवाद का निपटारा करना। तो इसका सही आंसर आ जाएगा जाति प्रमाण पत्र प्रदान करना। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तेरह, कानून व्यवस्था को बनाए रखने का कार्य कौन करता है? पुलिस, पटवारी, तहसीलदार, कलेक्टर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा पुलिस। कानून व्यवस्था को बनाए रखने का कार्य कौन करता है? पुलिस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, खालिस्तान की देखभाल के लिए आंगनवाड़ी केंद्र बनाए जाते हैं। अमीर बच्चों की, गरीब बच्चों के, पूरे गांव की, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर आ जाएगा गरीब बच्चों की देखभाल के लिए आंगनवाड़ी केंद्र बनाए जाते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पंद्रह, हिंदू अधिनियम धारा खालिस्तान के तहत माता पिता की संपत्ति में बेटों के साथ साथ बेटियों का भी हिस्सा रहता है। हिंदू अधिनियम धारा कौन सी धारा के तहत माता पिता की संपत्ति में बेटों के साथ साथ बेटियों का हिस्सा रहता है? 2003, 2004, 2005, 2006। तो हिंदू अधिनियम धारा 2005 के तहत माता पिता की संपत्ति में बेटों के साथ साथ बेटियों का भी हिस्सा रहता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर पंद्रह कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर सोलह देखिए, जल संरक्षण के से क्या फ़ायदा है? प्रश्न क्या है, जल संरक्षण से क्या फ़ायदा है? चार ऑप्शन दिए, भूमि जल स्तर में वृद्धि होती है, वनस्पति की वृद्धि में सहायता मिलती है, पर्यावरण संतुलन में सहायता मिलती है, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। क्यों उपरोक्त सभी होगा? क्योंकि भूमिगत जल स्तर में वृद्धि होती है, जल की रक्षा करने से, संरक्षण करने से, जल को जमा करने से, वनस्पति में वृद्धि होती है और पर्यावरण संतुलन में सहायता मिलती है। किसके? जल संरक्षण से। इसलिए सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्रह देखते हैं। ग्राम पंचायत के मुखिया को खालिस्तान कहा जाता है। सभी को मालूम है ग्राम पंचायत के मुखिया को सरपंच कहा जाता है, तो इसका बी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अठारह, पंचायती राज व्यवस्था के खालिस्तान स्तर होते हैं। पंचायती राज व्यवस्था के तीन स्तर होते हैं। कितने स्तर होते हैं? तीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर का तीन। नेक्स्ट अगला प्रश्न उन्नीस नंबर का प्रश्न देखते हैं। लोकतांत्रिक सरकार का सबसे निचला स्तर, लोकतांत्रिक सरकार का सबसे निचला स्तर खालिस्तान होता है। तो सबसे निचला हिस्सा होता है ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर ग्राम पंचायत। लोकतांत्रिक सरकार का सबसे निचला स्तर ग्राम पंचायत होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बीस, लोकतांत्रिक सरकार का सबसे उच्च स्तर खालिस्तान होता है। तो यहाँ पे ग्राम पंचायत होता है, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा इसका जिला पंचायत। सी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बीस, इनमें से इनमें से कौन सा तथ्य लोकतंत्र से संबंधित नहीं है? स्वतंत्रता, न्याय, वयस्क मताधिकार, असमानता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर का असमानता। अब असमानता लोकतंत्र से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्कीस देखते हैं। क्या कह रहा है प्रश्न नंबर इक्कीस, पढ़िए। खालिस्तान के नेता नेल्सन मंडेला ने रंग भेद नीति के खिलाफ संघर्ष करके इससे मुक्ति दिलाई। चार ऑप्शन दिए, मोरक्को, मिस्र, लीबिया, दक्षिण अफ्रीका। तो दक्षिण अफ्रीका के नेता नेल्सन मंडेला ने रंग भेद नीति के खिलाफ संघर्ष करके इससे मुक्ति दिलाई। तो इसका सही आंसर डी नंबर दक्षिण अफ्रीका आ जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बाईस, संसार में खालिस्तान मुख्य धर्म है। संसार में खालिस्तान मुख्य धर्म है सात, आठ, नौ, दस। इसका सही आंसर हो जाएगा संसार में आठ मुख्य धर्म है। तो बी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, दीपावली त्यौहार किस समुदाय के लोग नहीं मनाते हैं? प्रश्न कह रहा है दीपावली त्यौहार किस समुदाय के लोग नहीं मनाते? हिंदू, सिख, जैन, ईसाई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ईसाई। दीपावली त्यौहार ईसाई समुदाय के लोग नहीं मनाते। तो इसका डी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौबीस, गुड फ्राइडे किस समुदाय के लोग मनाते हैं? प्रश्न क्या कह रहा है, गुड फ्राइडे किस समुदाय के लोग मनाते हैं? हिंदू, सिख, जैन, ईसाई। तो डी नंबर ईसाई। गुड फ्राइडे ईसाई समुदाय के लोग मनाते हैं। तो इसका सही आंसर डी नंबर ईसाई आ जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर पच्चीस, इनमें से कौन सा त्यौहार सभी समुदाय के लोग मनाते हैं? ओणम, दशहरा, गणतंत्र दिवस, होली। तो गणतंत्र दिवस जो है सभी समुदाय के लोग मनाते हैं। तो इसका सही आंसर सी नंबर गणतंत्र दिवस आ जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छब्बीस, दाल बाटी और चूरमा भारत के किस प्रदेश के व्यंजन हैं? प्रश्न क्या रहा है, दाल बाटी और, और चूरमा भारत के किस प्रदेश के व्यंजन है? A number Bihar, B number Rajasthan, C number Andhra Pradesh, D number Tamil Nadu. तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर राजस्थान। दाल बाटी और चूरमा भारत के राजस्थान प्रदेश के व्यंजन हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सत्ताईस, इडली, सांभर और डोसा भारत के किस प्रदेश के व्यंजन हैं?
प्रश्न क्या है? इडली, सांभर, डोसा भारत के किस प्रदेश के व्यंजन है? A number Bihar, B number Rajasthan, C number Andhra Pradesh और डी नंबर तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर तमिलनाडु। इडली, सांभर और डोसा भारत के तमिलनाडु प्रदेश के व्यंजन हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अट्ठाईस, शुक्रिया किस भाषा का शब्द है? यहाँ पे आपको क्वेश्चन है, शुक्रिया किस भाषा का शब्द है? हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर उर्दू। शुक्रिया उर्दू भाषा का शब्द है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर उनतीस, इनमें से कौन सी फसल बिहार में नहीं उगाई जाती? चावल, गेहूं, मसाले और रागी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा मसाले। सी नंबर का आंसर सही है। मसाले, मसाले की फसल बिहार में नहीं उगाई जाती। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तीस, केसर सागा खालिस्तान का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। केसर सागा खालिस्तान का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा तिब्बत। तो बी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर इकतीस देखते हैं, मसाले भारत के किस राज्य में उगाए जाते हैं? चार ऑप्शन दिए, पंजाब, गुजरात, उड़ीसा, केरल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर का केरल। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बत्तीस, खालिस्तान को छोटा तिब्बत भी कहते हैं। खालिस्तान को छोटा तिब्बत भी कहते हैं। लद्दाख को, कश्मीर को, नेपाल को, भूटान को। तो इसका सही आंसर ए नंबर लद्दाख को। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तैंतीस, एक खास किस्म की खालिस्तान से पश्मीना ऊन प्राप्त होती है। बकरी, भेड़, याक, लामा। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर भेड़। भेड़ से पश्मीना ऊन प्राप्त होती है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौंतीस। प्रश्न नंबर चौंतीस में क्या कह रहा है देखते हैं, चलिए। विदेशों में, विदेशों से आने वाले पक्षी कहलाते हैं। यहाँ पे प्रश्न क्या है, विदेशों से आने वाले पक्षी खालिस्तान कहलाते हैं। विदेशी पक्षी, प्रवासी पक्षी, दूर पक्षी, सामान्य पक्षी। तो इसका सही आंसर बी नंबर प्रवासी पक्षी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर पैंतीस, खालिस्तान के गिर वन एशियाई शेरों का निवास है। खालिस्तान के गिर वन एशियाई शेरों का निवास है। Number A, A number Gujarat, B number Madhya Pradesh, C number Chhattisgarh और डी नंबर उड़ीसा। इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर गुजरात। गुजरात के गिर वन एशियाई शेरों का निवास है। नेक्स्ट अगला प्रश्न थर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, छत्तीस नंबर का क्या कह रहा है इसमें, गर्मी में दिन के समय शुष्क तथा गर्म पवनें चलती हैं जिन्हें खालिस्तान कहा जाता है। प्रश्न है, गर्मी में दिन के समय शुष्क तथा गर्म पवनें चलती हैं जिन्हें खालिस्तान कहा जाता है। मानसून, लू, ठंडी हवा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर बी नंबर लू आ जाएगा। गर्मी में दिन के समय शुष्क तथा गर्म पवनें चलती हैं जिन्हें लू कहा जाता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सैंतीस, विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? मुंबई, आसनसोल, मौसीराम, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर का मौसीमराम। विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? मौसीमराम। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अड़तीस, दक्षिण पश्चिम मानसून के समय आर्द्र पवनें कहाँ बहती हैं? स्थल से समुद्र की ओर, समुद्र से स्थल की ओर, पठार से मैदान की ओर, मैदान से पठार की ओर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा समुद्र से स्थल की ओर। बी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर उनचालीस, जंगली बकरी तथा हिम तेंदुए कहाँ पाए जाते हैं? चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास, हिमालय के क्षेत्र में, प्रायद्वीपीय क्षेत्र में, गिर वन में, इनमें से कोई नहीं। तो जंगली बकरी तथा हिम तेंदुए कहाँ हिमालय क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो इसका ए नंबर का आंसर सही हो जाएगा, हिमालय क्षेत्र में। नेक्स्ट अगला प्रश्न, कोबरा खालिस्तान की प्रजाति है, शेरों की, सांपों की, मेंढकों की, गायों की। तो कोबरा सांपों की प्रजाति, तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? बी नंबर का सांपों। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इकतालीस, हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है? हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए हैं, शिवालिक, हिमाद्री, हिमाचल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर शिवालिक। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को शिवालिक कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर बयालीस, सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो चार ऑप्शन दिए, अरावली, अरावली, पश्चिमी घाट, हिमाद्री और इनमें से कोई नहीं। तो इसे पश्चिमी घाट के नाम से जाना जाता है। बी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, पाक जल संधि किन देशों के बीच स्थित है? तो पाक जल संधि जो है भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है, तो इसका बी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौवालीस, अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन सा है? अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन सा है? चार ऑप्शन दिए, Andaman and Nicobar, B number Maldives, C number Lakshadweep और डी नंबर मेडागास्कर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका सी नंबर लक्षद्वीप। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पैंतालीस, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर अरावली। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली है। प्रश्न नंबर छियालीस, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। कौन सा है? राजस्थान। तो बी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सैंतालीस, खालिस्तान भारत के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरने वाली अक्षांश रेखा है। कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरने वाली अक्षांश रेखा है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, नर्मदा नदी खालिस्तान में गिरती है। हिंद महासागर, अरब सागर, बंगाल खाड़ी, प्रशांत महासागर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर अरब सागर। नर्मदा नदी कहाँ पर गिरती है? अरब सागर में। नेक्स्ट अगला प्रश्न, गंगा नदी खालिस्तान में गिरती है, तो गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहाँ गिरती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर का बंगाल की खाड़ी। भारत का क्षेत्रफल लगभग खालिस्तान लाख वर्ग किलोमीटर है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर का बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। तो भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर। इस प्रकार बच्चों आपके जो सामान्य ज्ञान के पचास प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। ये भाग दो है, भाग एक में हमने पचास प्रश्न बताए थे और ये आपकी जो ओलंपियाड परीक्षा है उसके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इस प्रकार बच्चों आपको हमारे द्वारा जो बताए गए ओलंपियाड के बहुविकल्पी प्रश्न आपके समझ आए हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।